चलो, ये कहता है इलेक्ट्रॉन इन हाइड्रोजन एटम, एक इलेक्ट्रॉन है हाइड्रोजन एटम में, अकेला ही रहता है बेचारा, ठीक है, सिंगल रहता है। ये electron in hydrogen atom make transition N one से एन टू तक, एन वन से एन टू तक एक ट्रांजिशन है। एन वन एन टू कोई रैंडम एनर्जी लेवल है, हमको नहीं पता है कि एन वन एन टू क्या चीज़ है, बट ये बात क्लियर है कि एन वन से एन टू तक ट्रांजिशन किया है। N one N two principal quantum number of two state. Assume that Bohr model valid, the time period of the electron in initial state 8 times the time period in the final state. अब देखो टाइम पीरियड जब पहला एन वन से एन टू तक, the possible value of the transition, ठीक है। तो पहले कहाँ था इनिशियल इलेक्ट्रॉन, कहाँ था initially electron N one is equal to, N one is N one में था, एन वन हमको नहीं पता है, और फाइनली कहाँ चला गया यार, फाइनली एन टू में चला गया, ठीक है। ये ट्रांजिशन हो गया। फॉर एग्जांपल अगर एनर्जी लेवल इस टाइप से अगर देखो आप N is equal to one, N is equal to two, actually circle में बना देते हैं तो ज़्यादा आपको इसमें फील आएगा क्योंकि टाइम पीरियड के बारे में डिस्कशन हुआ है, ठीक है। तो ये न्यूक्लियस है प्यारा सा, और ये इसके अंदर ये इस तरह से आर्बिट है। तो यहाँ से इलेक्ट्रॉन पहले एन वन में था मान लो, अब यहाँ से कहीं एन टू में जंप कर गया ये। तो ये कह रहा है जब एन वन में था इलेक्ट्रॉन तो उसका टाइम पीरियड मान लो टी वन था, अब जब एन टू में आया तो उसका टाइम पीरियड टी टू हो गया। तो ये कह रहा है कि इनिशियल स्टेट, ये देखो time period of the electron in the initial state मतलब T one is equal to eight times T two, T one is equal to eight times T two. क्या ये बात सही होगा? T one is equal to eight times T two होगा। ऑब्वियसली जब यहाँ हायर ऑर्बिट में होगा तो वेलोसिटी कम होती है तो टाइम पीरियड ज़्यादा होता है, ठीक है। तो टी वन एट टाइम्स जब पास में आ जाएगा तो तेजी से घूमता है, टाइम पीरियड कम हो जाता है। तो ये इक्वेशन सही है। चलो, तो ये कहता है वो पॉसिबल ट्रांजिशन कौन सा होगा इसमें से, तो ये बात कैसे कैलकुलेट करें, तो ये बात हमें कैलकुलेट करने के लिए ये जो कंडीशन है इसी कंडीशन से क्वेश्चन सॉल्व होगा। इस कंडीशन को हम लोग सॉल्व कर लेंगे तो ये हमारा प्यारे बच्चों क्वेश्चन डन हो जाएगा। तो इस कंडीशन को सॉल्व करने के बहुत सारे तरीके हैं। कोई बहुत बल्कि फार्मूला याद कर लेता है और वो एग्जाम में जाके भूल जाता है। मैं आपको आसान तरीका बताता हूँ, देखो कैसे कैलकुलेट करते हैं। तो टाइम पीरियड निकालने का सिंपल सा तरीका है, time period two pi R distance linear velocity भी, ठीक है, किसी भी आर्बिट में है, जनरल आर्बिट में, तो आर रेडियस है, तो ये जो डिस्टेंस है, डिस्टेंस टू पाई आर पूरा आर्क और डिस्टेंस टाइम क्या होता है, डिस्टेंस अपॉन स्पीड यार, तो पूरा सरकमफ्रेंस टू पाई आर और लीनियर स्पीड से डिवाइड कर दिए तो ये टाइम पीरियड आ जाएगा। अब यहाँ से आर और वी की वैल्यू रख दोगे तो प्रिंसिपल quantum नंबर रिलेट हो जाएगा, क्योंकि आर और v principal quantum number पर डिपेंड करते हैं, एनर्जी लेवल है, एनर्जी लेवल पर डिपेंड करते हैं। तो आर की वैल्यू हम सबको पता है, आर की value R naught N square upon Z है और हाइड्रोजन है तो जेड की वैल्यू वन हो गई, आर नॉट की वैल्यू फाइव टू नाइन है, एन स्क्वायर, मतलब R is directly proportional to N square. तो ये एक तो रिलेशन यहाँ से हमें पता चल गया। चलो अब velocity v is equal to होता है वी नॉट और, अ, जेड अपॉन एन, ये सब वैल्यू याद रख लो, ये बहुत इंपॉर्टेंट है यार, एटॉमिक स्ट्रक्चर पढ़े। वी नॉट की वैल्यू two point one eight into ten की पावर सिक्स जेड और अपॉन एन, तो जेड की वैल्यू वन है तो v is inversely proportional to one upon N. यहां से मुझे प्यारे बच्चों पता, ये बात पता चल गया कि v और r principal quantum number पे कैसे डिपेंड करते हैं। तो टाइम बाकी सारे कांस्टेंट है तो टाइम पीरियड प्रोपोर्शनल हो जाएगा n की पावर q। तो ये दोनों, ये दोनों लाके यहाँ रखोगे, ये यहाँ रखोगे, ये वाली चीज, तो टाइम पीरियड प्रोपोर्शनल हो जाएगा इसके। इसका मतलब ये हुआ कि यहाँ से अगर तुम देखोगे टाइम पीरियड तो T one upon T two की जो वैल्यू है वो एट आ रही है, मतलब N one upon N two की जो वैल्यू है वो पावर क्यू अपान एट आएगी, मतलब आ जाएगा N one upon N two की वैल्यू टू आएगी, मतलब N one is equal to two times N two होगा। तो जो एन, एन वन हो जाए, जो पहला आर्बिट हो, जो इनिशियल जो हायर आर्बिट होगा, दूसरा जो लोअर आर्बिट का डबल है। अब इस कंडीशन से ऑप्शन चेक कर लो, इस कंडीशन से ऑप्शन चेक करो तो इस कंडीशन से ऑप्शन पहला आर्बिट जो है दूसरा आर्बिट इसका डबल होगा क्या, हायर आर्बिट है सिक्स, ये है ही नहीं, एन वन जो है ये इसका तीन गुना है, ऑप्शन गलत है, ये भी, ये भी गलत है, ठीक है, N one is equal to eight ये भी गलत है, ये देखो ये ऑप्शन डी सही है, ठीक है, N one is equal to two times N two है, क्योंकि टू और एन टू की वैल्यू टू है तो ये आ जाएगा फोर, ठीक है। तो आई होप कि आपको क्लियर हो गया होगा।